Hello everyone, welcome back to my YouTube channel all about Renu. Bollywood से एक चौंकाने वाली खबर सामने आई है। मशहूर Actor Sushant Singh Rajput ने मुंबई में अपने घर में फांसी लगाकर जान दे दी। ये न्यूज़ पूरे फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा सदमा है। वो फिल्म इंडस्ट्री जो अभी तक अपने मशहूर कलाकार इरफान खान और ऋषि कपूर के मौत के सदमे से उभर नहीं पाई थी, उसे इस खबर ने पूरी तरीके से तोड़ दिया है। Sushant Singh Rajput का जन्म इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ छियासी Patna में हुआ था। उनकी शुरुआती पढ़ाई पटना में हुई थी और आगे की पढ़ाई दिल्ली में कुलाची हंसराज मॉडल स्कूल से हुई थी और उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी की और फिर उन्होंने अपने करियर की शुरुआत टीवी एक्टर के तौर पर की थी। उन्होंने सबसे पहले किस देश में मेरा दिल नाम के धारावाहिक में काम किया था, पर उन्हें पहचान एकता कपूर के सीरियल पवित्र रिश्ता में मिली। इसके बाद उनका फिल्मों का सफ़र शुरू हुआ था। सबसे पहले दो हज़ार तेरह में काय पोछे में लीड एक्टर के तौर पर नजर आए थे। दो हज़ार सोलह में आई धोनी की बायोपिक Sushant Singh Rajput के फिल्मी करियर के लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित हुई थी। सुशांत सिंह की मां की मृत्यु दो हज़ार दो में हो गई थी। सुशांत अपनी मां के बहुत करीब थे। सुशांत ने अपनी लास्ट Instagram पोस्ट में अपनी मां की एक पिक शेयर करी थी। सुशांत को कंप्यूटर गेम्स बहुत पसंद थे और इसी के चलते उन्होंने लॉकडाउन में कंप्यूटर लैंग्वेज कोडिंग सीखना शुरू किया था। Sushant Singh Rajput एक बहुत ही वर्सेटाइल एक्टर थे, जिनकी कमी फिल्म इंडस्ट्री और उनके चाहने वालों को हमेशा खलेगी। आखिर में मुझे Sushant Singh Rajput की एक फिल्म छिछोरे का डायलॉग याद आता है। सक्सेस का प्लान सबके पास होता है, लेकिन अगर गलती से फेल हो गए तो फेलियर से कैसे डील करना है इसकी कोई बात नहीं करना चाहता। May this beautiful soul rest in peace and God gives strength to the family to bear this irreversible loss. Thank you for watching my video.